तो दोस्तों यहां इपरता खेत है मैं इधर गाहों में आया हो तो इधर हल जोते हैं इधर खौदाम कुछी रखता है जो भी आपका सवाल होगा वाट्साप करते ना उधर ही आके फिर देख लूंगा जब मैं नेटर कमांगा इधर नेटर के नहीं रहते हैं तो फ़वा खी मैं चोटा मीनी ट्रेक्टर है तो इधर ही जाके आप लोगों को सारे जबाब मिलेगा तो जातर आपकी नजर जारी उत्रों पर तक और इसको लोगों को सारे खेती खेत हैं जिनको सारा करना है मैंने एक जो दिल में खतम करके फिर चंदुगर मिलता है कर दो दो है तो दोस्तों दो खेत यहां से कर दिये और उपर तक हैं तो पूरी अक्सरसाइज हो रहा है पूरा जीम हो रहा है तो पैसिना पैसिना हो गया यह तो मिट्टी मिट्टी भी हो गया पूरे मिट्टी में भुल मिल गिया है तो यहां पर बोल रहे हैं मसूर मसूर की दाल तो बह करीब एक लाख रुपिया इसकी कीमत है और सब्सेटी में यहां पर किशानु को बहुत छूट मिलती है तो शाहिद अभी तो हमने इसका 50,000 रुपया जमा कर रखा है और इसमें से 30-32,000 वापस आ जाएगा जो सब्सेटी मिलेगी और बागी यह जो हमको पड़ेगा यह 18-20, 20,000 करीब का पड़ेगा तो खोड़ा सा अक्सेसाइज पूरी हो रही बागी बढ़िया तरीके से खेती हो रही बहुत अच्छे तरीके से मिट्टी को खोध रहे तो दोस्तों किशानी काम आपको कैमरे में नजर तो नहीं आ रहा होगा यहां पर धूप है अभी लाइट ज देखी यहां पर पर दिख रहा है वहां तक पूरे खेत आ हैं और इस तरप भी जो शीषी इधर को तो बहुत मज़ा आया है काम करके आप लोगों को भी आई होप मज़ा आएगा यह वीडियो देखके तो वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेर सब्सक्राइब कीजिए यह देखें इधर को यह गोगर वाला खाद है आप लोगों को दिखाई दिरा होगा खेत में एदेखें आपट शेट सब बोने है नीचे से उपर तक इसमें दाले बोई जाएगी और गहों भी बोई जाएगी तो यह देखे एधर की छाव मैं बड़े बड़े पत्ते वाला पेड और ऐसम और कई बार यहाँ पूजा होती है तो पूरी खाये जाते हैं इन पत्तों मे बहुत ही साफ बतते हैं चारे के लिए ये खेतु में ही पेड़ोते हैं गाई भेंस के लिए मिलता हैं के लिए वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई जाई जवान जाई किसान